हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा यदि आपकी गाय व भैंस बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, यानी बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हैं, बहुत ही वीक हो रही हैं, यदि आप उसे कमज़ोरी से उबारना चाहते हैं या उसे मोटा करना चाहते हैं, उसका वजन लेना चाहते हैं, तो आपको क्या देना चाहिए, सही जानकारी के साथ वीडियो दूंगा। हालांकि मेरे इस चैनल पर बहुत सी इस तरह की वीडियो बनी हुई है कि यदि आपका पशु जब कमज़ोर हो जाता है तो उसे मोटा तगड़ा करने के लिए क्या देना चाहिए। लेकिन आज की वीडियो के अंदर यदि आपकी गाय बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो चुकी है, जिनमें उड़ने बैठने में कई बार दिक्कत हो जाती है, इतनी कमज़ोर है कि आपको देखने में भी आपको ए, अच्छी नहीं लगती है आपकी गाय या भैंस। यदि आपके पास कोई अन्य यदि कोई पशुपालक आता है तो वो कहता है कि आपकी गाय है, चाहे गाय हो या भैंस, बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर कर रखी है, आप उसे कुछ देते हैं या नहीं। हालांकि आप उसे देते भी हैं, फिर भी आपकी जो गाय व भैंस मोटी नहीं हो पाती हैं। मोटी क्यों नहीं हो पाती हैं, इसके बारे में आज की वीडियो में, और उसे कौन सी दवा देनी चाहिए। यदि आप जो मैं दवा बताऊंगा, यदि उस दवाओं का यदि आप प्रयोग करेंगे तो आप अपनी गाय व भैंस को दोनों को आप अच्छी तरह से मोटी कर सकते हैं बहुत ही कम समय में। वीडियो लंबी हो सकती है लेकिन स्किप करके मैं देखना, पूरा देखना। जो इस चैनल पर अभी नए आए हैं या पहली बार आप इस चैनल से जुड़े हैं तो पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं, क्योंकि इस चैनल पर पता है कि आपको सही और सटीक जानकारी के साथ वीडियो दी जाती है। देखो, यदि आपकी गाय हो या भैंस हो या चाहे मीडियम के कटिया कटिया हो या पडिया हो, यदि बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर रहती हैं तो हो सकता है कि उनके अंदर या तो पेट में वर्म्स हों, फर्स्ट तो कारण है उसका पेट में वर्म्स हो सकता है। रही बात उसकी लीवर थोड़ी कमज़ोर हो सकती है और कई बार उसमें विटामिन्स की डिफिशियंसी हो सकती है। इस तरह के ये दो से तीन चीज़ें हैं ये आपके पशुओं में हो सकती हैं, हो सकती नहीं है। यदि आपको इस तरह से यदि आपको ट्रीटमेंट करना है किस तरह से, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि उस तरह की स्थिति में यदि आपको किस तरह की से आप डिवर्मिंग कराएं, जो आप आती है एक नीलजान आती है उससे कराएं। देखो नीलजान क्या है, यदि बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है, चाहे वो प्रेग्नेंट गाय भैंस हो उनके लिए भी सेफ रहती है, अदर रहती है उनके लिए भी सेफ रहती है, क्योंकि इसके अंदर साल्ट इस ऐसे आते हैं जिस प्रकार से लिवामाइसोल हाइड्रोक्लोराइड हो, साथ में एलिमेंट्स भी आती हैं, कॉपर है, कोबाल्ट है, जिंक है, इस तरह के इसके अंदर एलिमेंट्स भी आते हैं जो कि आपके पशुओं की लीवर पर ज़्यादा इफेक्ट नहीं डालते। एक तो पशु आपका वैसे ही ज़्यादा कमज़ोर है, यदि आप अदर से यदि आप डिवर्मिंग करवाते हैं अदर साल से, तो वो क्या करते हैं कि जो डिवर्मिंग है पेट के इंटरनल जो वर्म्स को किल करती है वहाँ पर थोड़ी लीवर पर ज़्यादा इफेक्ट डालती है। तो आप उसको कम करने के लिए, क्योंकि कमज़ोर तो वैसे ही है, तो इसके लिए आप इसे नीलजान से इस तरह की दवा से आप उसकी डिवर्मिंग आप कराएं। इसकी डोज जिस प्रकार से जिन पशुओं का बॉडी वेट 300 से 400 केजी है, 300 से 400 केजी है तो 100 एम एल, लेकिन वो वैसे ही कमज़ोर हैं तो उनमें वजन है 150 से 200 केजी, तो आप इसे 50 एम एल से ज़्यादा न दें। बहुत ही कमज़ोर हैं तो 50 एम एल, यदि 150 केजी है तो भी आप 50 एम एल, 150 से 200 केजी के बीच में आप 50 एम एल, यदि उससे कम है तो आप 30 से 40 एम एल एक साथ आपको ये देना है, एक बार ये देना है। इसकी डोज एक बार आपको ज़्यादा नहीं देनी है। और यदि आपको इसकी रिपीट करना है तो एक बार डोज कम दे देना, इसके बाद में 20-21 दिन बाद में एक बार और आप इसकी डोज दे करके कंट्रोल कर सकते हैं। फिर आप तीन तीन महीने में आप ज़रूर दें। तो आप इसकी नीलजान से आप उसकी डिवर्मिंग करें, साथ साथ में आप उसे अच्छा लीवर टोन दें। देखो यदि आप उसे अच्छा लीवर टोन देंगे, लीवर टोन देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। यदि जो पशु कमज़ोर रहते हैं, यदि आप अपने पशुओं को अच्छा मोटा करना चाहते हैं, तगड़ा करना चाहते हैं, उनकी भूख बढ़ाना चाहते हैं, तो उसमें अच्छा लीवर टोन, जिसके अंदर लीवर टोन भी और आयरन भी हो, उस तरह का लीवर टोन यदि आप अपने पशुओं को देंगे तो आपको ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा। आज मैं आपको इस तरह का लीवर टोन व दवा बता रहा हूँ जो आपको कहीं पर भी मिल जाए। तो इस तरह में आपको जिस प्रकार से मेनकाइंड का आता है Vitakindliv, जो आपको कहीं पर भी किसी भी क्षेत्र में आपको मिल जाएगा। इस Vitakindliv के अंदर सभी तरह के हैं, विटामिन्स भी है, मिनरल्स भी है और लीवर टोन भी है। तो आप Vitakindliv का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसकी डोज है आप 50 एम एल दें, जो कमज़ोर हैं 200 से 300 केजी हैं तो इन्हें आप पर डे के अनुसार 50 एम एल कंटिन्यूटी आपको देना है यदि आपको अच्छा रिजल्ट लेना है। देना कितने दिन है, 50 एम एल यदि आप पर डे के हिसाब से दे रहे हैं तो लगातार आप 2 महीने तक आप इसको दे सकते हैं। 2 से 3 महीने तक भी आप कंटिन्यूटी आप अपने पशुओं को ये 50-50 एम एल दे सकते हैं। जिनका थोड़ा बॉडी वेट कम है तो थोड़ा कम कर दें, थोड़ा ज़्यादा है तो थोड़ा ज़्यादा कर दें। तो ये Vitakindliv आप अपने पशुओं को ज़रूर देते रहना है। ये हो गया यदि आपको लेना है। अब आपको क्या करना है कि इसके साथ साथ आपको इस तरह का टॉनिक देना है जो कि आपके पशुओं को कमजोरी से उबारने के लिए, जिसके अंदर पर्याप्त मात्रा में विटामिन हो, मिनरल्स हो, एमिनो एसिड हो, सब कुछ हो। तो उस तरह का टॉनिक यदि आप अपने पशुओं को देंगे तो सबसे अच्छा रिजल्ट मिलेगा, जो हमने फील्ड में देख करके भी देखा है, जो मैंने बहुत सी वीडियो में आपको बताया भी है। आने के लिए बहुत टॉनिक आते हैं, लेकिन उस टॉनिक का मुझे सबसे अच्छा रिजल्ट देखने को मिला है। बहुत से ऐसे टॉनिक है मेरे पास, लेकिन इसका अच्छा है जिस प्रकार से टोनो बूस्ट है जो माइक्रोलेब्स का है। बट ये क्या है कि कई ऐसे एरिया हैं जहाँ पर इसको ये मिल नहीं पाता है। हालांकि आपको इंडिया में मिल जाएगा यदि आपको कहीं पर भी वेटरनरी जो मेडिकल एजेंसी है वहाँ पर आप जाकर के संपर्क करें, उनको कहें कि हमें जो माइक्रोलेब्स की एक टोनो बूस्ट आती है वह हमें ला करके दें यदि हमें अच्छा रिजल्ट लेना है तो आप टोनो बूस्ट का प्रयोग कर सकते हैं। इसकी डोज आप 10 एम एल से लेकर के 15 एम एल या 20 एम एल तक भी आप कर सकते हैं। 10 एम एल से लेकर के 20 एम एल, जिन पशुओं का बॉडी वेट 150 से 200 केजी है, 10 एम एल सुबह दें, 10 एम एल आप शाम को दे सकते हैं। इस तरह से आप ये लगातार 2 महीने तक, यानी कम से कम आप उसे 1 लीटर आप टोनोबूस्ट जरूर पिलाएं यदि आपको अच्छा रिजल्ट लेना है तो।
मैं कह रहा हूँ कि यदि आप ये देंगे तो आपके पशु में अच्छी साइनिंग आएगी, चमक आएगी, आपको देखने में अलग ही दिखने, आपका पशु देखने को मिल जाएगा। यदि सपोज को यदि आपको पास टोनोबूस्ट नहीं मिल रहा है तो आप उसमें वी फाइव इंजेक्शन जो iodised vitamin A D I injection आता है, ये इंजेक्शन पाँच एम एल आपको क्या करना है, दस दिन के भीतर तीन बार आपको उसको लगा देना है, बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है तो फिर आप उसे एक एक महीने में आप ये इंजेक्शन लगा सकते हैं इस तरह से। लेकिन यदि आपको इंजेक्शन के बजाय यदि आप टोनोबूस्ट यदि देंगे तो उसका अच्छा रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि लंबे समय तक आप देते रहेंगे। रही बात इंजेक्शन में दिक्कत ये आती है कि इंजेक्शन को लगाने के लिए सभी पशुपालक तो लगा नहीं सकते, इसलिए वेटरनेरियन की ज़रूरत होती है, तो बार बार आप ऐसा तो नहीं कि घर पर बुला सकते हैं। तो इससे बेटर है कि आपको जो मल्टीविटामिन्स जो लिक्विड है टोनोबूस्ट, उसका आप प्रयोग करें, सबसे अच्छा रिजल्ट मिलेगा। देखो आप शॉर्ट में बताऊं तो क्या क्या करना आपको, एक तो आपको जो मैंने नीलजान बताई उसका प्रयोग करना है, एक आपको Vitakindliv का प्रयोग करना है, एक आपको ये जो टोनोबूस्ट आती है इसका प्रयोग करना है। ये तीन से ही आप अपने पशुओं के, मैं कह रहा हूँ कि अच्छी साइनिंग ला सकते हैं, वजन बढ़ा सकते हैं, कमजोरी से उभार सकते हैं। और रही बात आपके पशुओं में अन्य रोगों से बचा सकते हैं, इम्यूनिटी बढ़ेगी। रही बात जो पशु का दूध कम हो गया है बहुत ज़्यादा कमजोरी की वजह से, दूध की मात्रा भी ले सकते हैं। या जो पशु बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, हीट में नहीं आ रहा, रिपीट ये हीट में नहीं आ रहा है या इनफर्टिलिटी की शिकायत हो गई है, तो उनको भी ये कंट्रोल करने का काम करते हैं। यानी बहुत सी इस तरह की मेटाबॉलिक जो बीमारियां हैं, अन्य जो बीमारियां हैं, उनको भी ये कंट्रोल करने का ये काम करते हैं जो मैंने बताया। तो ये जितना हो सकता है ये वीडियो जितना पशुपालक या वेटरनरी असिस्टेंट है उनके साथ शेयर करें, ताकि रही बात इस तरह का यदि कमज़ोर पशु तो प्रेगनेंसी भी ये सेफ रहते हैं, किसी तरह का ये नुकसान भी नहीं करेंगे। वीडियो जितना हो सके शेयर करें, इसी तरह से वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।